નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરે છે અંતરંગ. આજે આપણી સાથે એક એવું વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ જે બિલકુલ પોતાના વિચારો સ્પષ્ટપણે લોકો સમક્ષ મૂકે છે. કોઈ હિચકિચાટ નથી, કોઈ જાતના રેપર નહીં, કોઈ જાતના લેર નહીં, પરંતુ જે અર્ક હોય, જે હાર્દ હોય તે સીધી વાત લોકો સમક્ષ મૂકે છે, દેશના પ્રશ્નોને, ડિફેન્સના પ્રશ્નોને, દેશની સુરક્ષાના પ્રશ્નોને. जनरल हसनैन हमारे साथ है। हसनैन जी, आपका स्वागत है।
शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी।
जनरल, सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जनरल हसनैन जब भी आते हैं ना स्टेज पे, तो लोग अलग-अलग उनका इंट्रोडक्शन देते हैं। कोई ये कहते हैं कि ये है ये जनरल हसनैन। अगर जनरल हसनैन को खुद का इंट्रोडक्शन अगर देना है तीन सेंटेंस में, तो किस तरह से देंगे?
तीन सेंटेंस में तो बहुत मुश्किल है देना, मगर मैं मैं चुनौती समझता हूँ। मैं कहूँगा कि जनरल हसनैन एक बहुत डिवोटेड फौजी अफसर हैं, जो कि फौज के दस्तूर के मुताबिक एक ख़ानदानी एक आप समझिए परंपरा को मेंटेन करने के लिए हैं और आर्मी की इमेज को मेंटेन करने के लिए और भारत को नेशनल सिक्योरिटी और स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ में बढ़ोतरी देने के लिए।
ओके, यहाँ पे आपने एक टिपिकल वर्ड यूज़ किया, खानदानी। हाँ, इसी वर्ड से हम बात शुरू करते हैं, खानदानी, क्योंकि एक जनरेशन पहले भी इस देश को बहुत सेवा दी आपके पापा ने। जीन्स बट ऑब्वियस है, वही आएंगे तो अंदर से भी वो जुनून होगा कि नहीं, कुछ ना कुछ तो हमारे देश के लिए करना है। छोटा सा, क्योंकि मुझे पता है कि बहुत सारे इंटरव्यूअर ने आपको पिताजी के बारे में पूछा भी है, लेकिन शॉर्ट में अगर बताना चाहेंगे अपने पिताजी को अगर ट्रिब्यूट देना यहाँ बैठ के, तो किस तरह से देंगे?
Total nationalist, professional soldier and a humanist.
hmm hmm Hmm
Humanist. मैं उनको कुछ लफ्ज़ों में आपको एक इंट्रोडक्शन देता हूँ। He was coming with his unit from Pakistan से आ रहे थे, जब पाकिस्तान बना था, बटा था। Only Muslim in his pure Hindu unit, Garhwal Rifles. और उनको चॉइस दी गई कि अगर आप पाकिस्तान आर्मी ज्वाइन करना चाहते हो तो आप उतर जाओ यहाँ पर, और अगर भारत आना चाहते हो तो यूनिट के साथ चलो। और वो यूनिट के लिए जवाबदार थे, एडजुटेंट थे यूनिट के। उन्होंने कहा मेरी जवाबदारी पहली है यूनिट को पहुंचाना भारत तक, और मेरा ऑलरेडी फैसला हो चुका है, मैं उस देश में जाऊंगा जहां मज़हब के लिए धर्म के लिए कोई ऐसी इंपॉर्टेंस नहीं है जो ये पाकिस्तान धर्म पे बना है, इसमें नहीं रहना चाहता हूँ। And he became part of the Indian Army. मगर इंडियन आर्मी और भारत की भी बढ़ोतरी देखिए आप, हमारे ख़ानदान को, उनको और मुझको मिलाकर प्रेसिडेंट ने दस अवार्ड दिए हमको अपनी सर्विस के लिए।
हम्म।
मैं नहीं समझता हूँ कोई ख़ानदान भारत में ऐसा है जिसके पास इतने अवार्ड मिले हो।
ओके थोड़ी चलो वही बात चल रही है वालिद साहब की तो उसी पे थोड़ा टटोरते अपनी आपकी स्मृति को। कोई ऐसा इवेंट, कोई ऐसी बात जो उन्होंने कही हो, बहुत सारी बातें आपको, बहुत सारा ज्ञान भी दिया होगा, बहुत सारी एडवाइसेस ऐसी होगी जो उन्होंने दी है, लेकिन कोई एक ऐसी बात जो आज तक पकड़ के रखी है, आज तक भूले नहीं है, बार बार उसको याद करके अपने आप कहीं भी डगमगाए तो वापस अपनी राह वापस पकड़ ली।
इसमें कोई शक नहीं है, मेरे पास सिर्फ एक ही विचार है, एक ही ख्याल है जब आपने ये सवाल पूछा। वो रेजिमेंट के थे गढ़वाल राइफल के, उनके लिए आखिरी जवान जो था वो अहमियत रखता था। और उन्होंने मुझे यही समझाया कि आखिर में अगर फौज के अंदर नौकरी करनी है, सक्सेसफुली करनी है, तो पहचानो कि अपने जवान को पूरी सपोर्ट दो हर तरीके से। 24 घंटे सातों दिन, तीन सौ तीन सौ पैंसठ दिन जो है आपका जवान के लिए कंसर्न वेलफेयर का, उसकी बढ़ोतरी का हर समय होना चाहिए। I think मैंने ये ज़िंदगी में अपनाया अपने, और इसको, इसकी वजह से अपने जवानों में, अपने सबॉर्डिनेट्स, अपने ऑफिसर्स से मैंने बेहद रिस्पेक्ट पाई।
ओके जनरल अगेन करंट दौरे में आ जाते हैं। जिस तरह से हिंदुस्तान अभी ग्राउंड अप कर रहा है, हर एक क्षेत्र आप पकड़ ले, कोई भी एरिया पकड़ ले, डिफेंस की बात करें, क्योंकि ये ऐसा सब्जेक्ट है पिछले करीबन पाँच सात साल से ये थोड़ा डिस्कशन में आया है, लेकिन बहुत साल ऐसे गए जब डिफेंस की बात इतनी नहीं करते थे, आर्म फोर्स की बात नहीं करते, जवान की बात नहीं करते थे, बिहाइंड the scene क्या उनकी डिमांड है, क्या क्या लेकिंग है, ये नहीं हो रहा था। लेकिन मेरे हिसाब से आज जिस तरह से सिनारियो चला है पिछले सात आठ साल से, लोग डिस्कस करते, लोगों को बहुत सारी पता भी है, लेकिन आप वहीं पे दो जनरेशन से जब इसी फील्ड में है, क्या बताएंगे आ, आज के हमारी जो स्ट्रेंथ, हिंदुस्तान की स्ट्रेंथ और पिछले जो स्ट्रेंथ थी वो?
देखिए, मैं समझता हूँ पिछले कुछ सालों में जो सबसे बड़ी चीज़ जो बदली है वो है कि एक स्ट्रेटेजिक अवेयरनेस आ रही है, ख़ासतौर पे जियोपॉलिटिक्स के लिए, नेशनल सिक्योरिटी के लिए, जो पहले नहीं थी।
हम्म। हम्म।
पहले ये था कि देश का सिपाही सरहद पे बैठा है और देश जो है वो सिक्योर है।
हम्म। हम्म।
आज जो है किसी और पहलू से देखा जा रहा है इसको कि देखिए उस फौज के पास, उस सिपाही के पास इक्विपमेंट है अपना, आधुनिक इक्विपमेंट है कि नहीं, काबिलियत है कि नहीं। अगर उसके ऊपर कोई हमला करेगा चीन या पाकिस्तान एटसेट्रा, तो क्या हमारी सरकार ने उसको काफ़ी सब कुछ दिया हुआ है?
हम्म।
क्या आत्मनिर्भरता है हम में कि नहीं देश के अंदर?
हम्म।
अगर हमको लंबी लड़ाई लड़नी पड़ी तो क्या दुनिया हमारे ऊपर प्रेशर डालकर और हमसे हमारी ज़मीनी छीन लेगी? ये सब चीज़ें अब महसूस हो रही हैं।
हम्म।
अब आप देखिए धीरे धीरे इंस्टीट्यूशन बन रहे हैं भारत में, हर यूनिवर्सिटी के अंदर डिफेंस स्टडीज़ की बात आ रही है। स्टार्टअप्स के आज स्टार्टअप्स जो हैं कितने बहुत से अब टेक्नोलॉजी को, डिफेंस टेक्नोलॉजी को ले रहे हैं। और मैं समझता हूँ मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स जो होता है, पूरा अमेरिका जो है वो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स पर ही बढ़ा, यूरोप के अंदर भी मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स की वजह से बना। मैं समझता हूँ वो जो आत्मनिर्भरता इससे आती है वो भारत में भी अब आ रही है और उसके वजह से हमारी इकोनॉमी में भी बढ़ोतरी हो रही है, अवेयरनेस में बढ़ोतरी हो रही है और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आत्मविश्वास में बढ़ोतरी।
हम्म। आत्मविश्वास और आत्मनिर्भरता, आत्मनिर्भरता हमारी इक्विपमेंट्स में रहेगी, आत्मविश्वास जो इंडिविजुअल रहेगी हमारे जवानों में। ये ये आत्मविश्वास की बात करूं, जिस तरह से इंसिडेंट हुए जो भी हमारे पड़ोसी मुल्क के साथ, तो उसकी वजह से शायद ये जो मेरे हिसाब से 67 वो टाइम 72 वो जो था, वो वापस एक नया कुछ दिख रहा है आपको, एक फायर जवान के अंदर कॉन्फिडेंस लेवल में।
देखिए ये ऑटोमेटिकली होता है जबकि एक सोसाइटी उभरती है।
हम्म।
आ, मैं समझता हूँ उस वक्त सोसाइटी बड़ी लेड बैक सोसाइटी थी और डिपेंडेंट थी जवान के ऊपर।
हम्म।
जवान जो है सरहद पे बैठा है, बॉर्डर पे बैठा है, काम कर रहा है।
हम्म। हम्म।
कुछ हमने हम बैक स्टेप पर भी गए काफ़ी दफ़े, बासन बासठ में, पैंसठ में भी कुछ हद तक मैं इकहत्तर में अच्छी जीत पाई। उसके बाद से प्रॉब्लम ही काफ़ी आए, छियासी सतासी अट्ठासी में श्रीलंका में हुआ, सियाचिन का हुआ और नाइन्टी नाइन में कारगिल का हुआ।
हम्म।
तो इन सब का जो हमें तजुर्बा मिला है इसको मेल जोड़कर अब मैं समझ रहा हूँ कि एक नई स्ट्रेटेजिक पॉलिसी जो है वो उभर रही है और नए तरीके बन रहे हैं।
हम्म।
इसके ऊपर काफ़ी जोर दिया जा रहा है और ख़ास तौर पे इक्विपमेंट के ऊपर, आत्मनिर्भरता के ऊपर, क्योंकि इससे क्या देखा जाता है कि अगर आपको डेढ़ सौ बिलियन डॉलर, दो सौ बिलियन डॉलर का सामान चाहिए तो आप वो वो फ़ायदा किसी और देश को क्यों दो?
हम्म।
आप अपने देश में क्यों नहीं मैन्युफैक्चर करो?
हम्म।
आत्मनिर्भरता इसी से आई है कि वो डेढ़ सौ बिलियन डॉलर जो है, दो सौ बिलियन डॉलर जो है, वो हमारे देश के अंदर ही आकर उसी के पैदावार से आगे बढ़कर उसी से उभरे तो हमारे लोगों को फायदा होगा, उतने नौकरियां और मिलेंगी, उतनी हमारी इकोनॉमी में कंट्रीब्यूशन होगा।
हम्म।
तो ये ख्यालात जो है अब सब बदल गए हैं।
ओके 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 यहाँ रोकूंगा, वक्त हुआ छोटे से ब्रेक का। દર્શક મિત્રો, વિરામ બાદ બીજા તબક્કાની વાતો કરીશું હસનજી સાથે। વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં। જનરલ, બ્રેક से पहले आपने बताया कि आत्मनिर्भर और आत्मविश्वास, लीडरशिप कितना अहमियत रखती है, नेशनल लीडरशिप।
देखिए, ये तो बहुत ही, मैं समझता हूँ one of the most important things national leadership. और मैं शुरुआत भारत से नहीं करता हूँ, मैं दुनिया में देखता हूँ। अगर आप दुनिया में किसी बड़े देश को देखो जिसने किसी तरह की मशहूरता पाई है, उसके पीछे हर दफ़े एक बहुत महत्वपूर्ण लीडर हुआ है। आप अमेरिका को देख लीजिए, अब्राहम लिंकन से लेकर नीचे तक देख लीजिए, जॉन एफ केनेडी को देख लीजिए, बाद में रोनाल्ड रीगन को देख लीजिए, ठीक है।
True.
अगर आप यूके को देखेंगे, विंस्टन चर्चिल को देख लीजिए।
True.
तो इस तरह से दुनिया भर में इसके वो हुए हैं। भारत में अब जब से नरेंद्र मोदी जी ने संभाला है यहाँ पर, अब तकरीबन दस साल हो गए हैं, तो उनका बहुत एक दूसरा पहलू रहा है कि कंप्लीटली डिफरेंट कॉन्सेप्ट रहा है कॉम्प्रिहेंसिव सिक्योरिटी समझने का।
हम्म।
एक तो वो मैं समझता हूँ ग्रास रूट से आए हैं एक तो, और उसकी वजह से समझते, उनकी समझ जो है इन चीज़ों की कुछ ज़्यादा है नॉर्मली।
हम्म।
मैं आपको छोटा सा उदाहरण देता हूँ।
हम्म।
मैं नेशनल सिक्योरिटी की तरफ नहीं, मगर मैं डिज़ास्टर मैनेजमेंट की तरफ देखता हूँ। डिज़ास्टर मैनेजमेंट भी नेशनल सिक्योरिटी का एक पहलू होता है। अब आप देखिए, गुजरात के अंदर जब भयंकर भूकंप आया था यहाँ पर, उस वक्त उन्होंने समा भार संभाला ही था, उसका जो तजुर्बा मिला उससे उन्होंने सबसे पहले स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट बनाया गुजरात में।
हम्म।
गुजरात पहली पहली सरकार थी जहां पर स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट बना, एसडीएमए बना, एसडीआरएफ बना, और इस सब चीज़ों से finally national disaster management act बना।
First stage था या ट्रू। हम्म।
अब ये सब यहाँ पर भूल सकते थे हम, क्योंकि ये एक राज्य के अंदर हुआ था। वो गए जब सेंटर में, तो वहाँ पर उन्होंने एक और नई दिशा दी आपदा प्रबंधन को कंप्लीटली डिजास्टर मैनेजमेंट को एक नई दिशा दी। ये डेढ़ दो साल के अंदर दस पॉइंट का अभियान चलाया, टेन पॉइंट एजेंडा चलाया, which is the most comprehensive doctrine on disaster management दुनिया भर में। आज कहते हैं कि दुनिया के अंदर कोई अगर मंत्रा है इसका डिजास्टर मैनेजमेंट का, आपदा प्रबंधन का, तो वो ये टेन पॉइंट प्रोग्राम है। ठीक है, उन्होंने अभी हाल ही में जी ट्वेंटी में बारह वर्किंग ग्रुप थे, जब तक इंडोनेशिया के पास रही, तेरहवां वर्किंग ग्रुप जो है उन्होंने बनाया डिजास्टर मैनेजमेंट का, डिजास्टर रिस्क रेजिलियंस का। सोच थी, विचार था उनका, उनको मालूम था कि ये एक ऐसी उभरती फील्ड है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है।
हम्म।
अब आप देखिए, कल परसों वो दुबई में थे, पूरी समझ, और भारत को एक पेडेस्टल के ऊपर रखा था।
यप यप हम्म हम्म हम्म।
वो तस्वीर भी उसमें है जहां पाकिस्तान के प्रधानमंत्री एक कोने में खड़े हैं और भारत पाकिस्तान भारत के प्रधानमंत्री सामने, सबसे सामने खड़े हैं।
हम्म।
यही आप फर्क देख लीजिए, लीडरशिप में जो होता है यही फर्क होता है कि he has given a status to India, जिसकी वजह से दुनिया एक किसी और नज़र से भारत की तरफ देख रही है।
या हम्म।
मैं एक आखिरी उदाहरण इसका और दूंगा।
हम्म।
अब आप मिडिल ईस्ट को देख लीजिए।
हम्म।
मिडिल ईस्ट के साथ हमारे संबंध अच्छे रहे हैं, मगर मैं सबको उदाहरण देता हूं कि 2018 में देखिए तो 26 जनवरी को पहले आसियान के 10 लीडर आए थे भारत विजिट के लिए, चीफ गेस्ट बनकर रिपब्लिक डे के लिए। 5 फरवरी को इसराइल के प्राइम मिनिस्टर आए, 12 फरवरी को नरेंद्र मोदी जी गए जॉर्डन, जॉर्डन से वो गए पैलेस्टाइन रमाला, रमाला से गए वापस जॉर्डन, जॉर्डन से गए वो यूएई, यूएई से गए वो मस्कत, और मस्कत से फिर भारत आए, और एक हफ्ते के अंदर ईरान के प्रेसिडेंट आए यहाँ।
हम्म।
मतलब पूरा मिडिल ईस्ट जो है वो छह हफ्ते के अंदर कवर हो गया। और उन्होंने अहमियत समझी कि हमें देखिए, we need energy security, हमें जॉब्स की ज़रूरत है, हमें हमारे आठ नौ मिलियन लोग वहाँ पर काम करते हैं, चालीस से पचास बिलियन डॉलर की रेमिटेंस आती है। जितनी अहमियत हमारी रिलेशनशिप मिडिल ईस्ट के साथ रखती है, वेस्ट एशिया के साथ रखती है, शायद और किसी रीजन के साथ नहीं रखती है। उसको बढ़ोतरी देने में पहचान दी और उसको फिर ऑन ग्राउंड दिखाया करके। So this is the thing, understand prioritization.
ये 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 Middle east middle east के बारे में जो उनकी स्ट्रेटजी थी, इनकी ये अभी बात ही चली है तो वही बात कर रहा हूँ कि चाइना पाकिस्तान नेक्सस है, मेरे हिसाब से वो भी समझने की कोशिश, क्योंकि वो भी ड्रैगन भी एक उस तरीके का ही हमारा दुश्मन है जिनकी चाल कंटिन्यू हमें वॉच रखनी पड़ती है। कभी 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 क्या पैंतरे बदलता है, कभी क्या कलर्स चेंज करता है। ये ये चाइना पाकिस्तान नेक्सस है, मेरे हिसाब से उसके लिए भी कुछ बार बार जो हम स्ट्रेटजी बदलते हैं, तो क्या हम उतने माहिर हो गए अभी? लगता है कि हमने वो कंट्रोल किया है समझने में या तो आ, उनके सामने डिफेंड करने के लिए?
इसकी चर्चा तो, इसके ऊपर चर्चा तो हम लंबी कर सकते हैं, मगर छोटे लफ्ज़ों में मैं बताता हूँ आपको।
जी, शॉर्ट में या
मैं समझता हूँ 2014 में जब प्रधानमंत्री आए, माननीय प्रधानमंत्री आए ऑफिस में, उन्होंने तकरीबन डेढ़ साल की कोशिश की कि डेढ़ साल तक तो कुछ नहीं उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर किया।
हम्म।
ज़्यादा उन्होंने चाइना के साथ किया। चाइना के साथ उनके पुराने संबंध थे, बिज़नेस संबंध थे, उन बिज़नेस संबंध को बढ़ोतरी दी और ज़्यादा।
हम्म हम्म हम्म।
यहाँ पर जो पाकिस्तान के साथ था उन्होंने कुछ नहीं किया। उसके बाद बड़ी कोशिश एकदम से अभियान हुआ। उफा उफा में उन्होंने डायलॉग किया नवाज़ शरीफ के साथ, अपने एनएसए को, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र को बैंकॉक भेजा, सुषमा स्वराज जी को इस्लामाबाद भेजा हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस में, और एक नया पहलू दिया पूरा भारत पाकिस्तान के संबंध को, इस कोशिश में कि पाकिस्तान ऑन बोर्ड आएगा।
हम्म। हम्म।
पाकिस्तान ने वो हाथ नहीं पकड़ा, हाथ बहुत फैलाया फैलाया था मोदी जी ने, मगर उन्होंने पकड़ा नहीं हाथ।
हम्म।
तो आपने देखा कि 25 दिसंबर की विजिट के बाद पहली जनवरी 2016 को पठानकोट का हमला आ गया। उससे क्लियर जवाब मिल गया कि पाकिस्तान के साथ हम दोस्ती नहीं निभा सकते थे इस वक्त।
हम्म।
मैं नहीं कहता हूं कि हर वक्त के लिए नहीं, मगर इस वक्त हम नहीं निभा सकते थे।
हम्म।
अब मैं समझता हूं कि चीन के साथ, चीन की फिक्र जो है वो तब शुरू हुई जबकि संबंध मोदी जी ने चीन के साथ और मजबूत करना शुरू किया।
हम्म।
उन्होंने देखा कि ये भारत के प्रधानमंत्री ऐसे हैं,
ये सबको पहले गलती लगी थी कि ये हाथ क्यों बढ़ा रहे, हाँ, कि नहीं करना चाहिए, जब पता है कि ये ओपन एनिमी है हमारा तो नहीं करना चाहिए।
लग रहा था लोगों को, जी हाँ,
तो क्या भी अगेन आपको उसको स्ट्रेटजी मानते हैं?
मैं मैं नहीं, मैं मैं इसके साथ सहमत नहीं होऊंगा। मैं समझता हूं कि जो उन्होंने किया बिल्कुल सही किया था। उन्होंने रिलेशनशिप बनाई और कहा कि देखिए दो देशों के बीच में अनबन रह सकती है बॉर्डर पे हर तरफ, मगर जहां पर 120 बिलियन डॉलर, 130 बिलियन डॉलर का हमारे ट्रेड है, बिजनेस है, तो हम क्यों उसको खोएं, दोनों देश क्यों खोएं उसको, हम अपने डिफरेंसेस के साथ रह सकते हैं।
हम्म।
चीन के पास फिक्र ये थी कि भारत के पास अब ऐसा लीडर आया है जो जो भारत को स्ट्रेटेजिक कॉन्फिडेंस दे रहा है और इस तरह से भारत की जगह जो है, पोजीशन जो यहां पर थी पहले, वो एकदम से ऊपर पहुंच गई।
हम्म हम्म हम्म।
तो इसलिए भारत को धक्का देना, किसी तरह से धक्का देना, उसके मानसिक तौर पर उसकी कॉन्फिडेंस को, अपनी जो कॉन्फिडेंस बनी हुई थी उसकी, उसके ऊपर चोट पहुंचाना निहायत जरूरी था।
हम्म।
ये मैं हर दफे कहता हूं, जो जो अप्रैल मई 2020 में हुआ, जो गलवान में हुआ, लद्दाख में हुआ, उसका मकसद ही ये था कि किस तरह तरीके से भारत को नीच दिखाना, नीचे दिखाना। मगर उसमें जवाब हमने सही दिया और उसमें किसी तरह से भारत की चूक नहीं हुई, हमारी अपनी काबिलियत जो है कम नीचे नहीं हुई।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
अनबन बनी हुई है अभी भी, मगर आप देख रहे हैं कि इसको ऐसे हैंडल किया है भारत सरकार ने,
हम्म। और हरकतें कंट्रोल में भी आ गई है उनकी।
बिल्कुल काफी काफी हद तक।
हम्म।
अभी कल ही परसों अखबार में था कि अब जो है बीसवां जो सेशन है जो कोर कमांडर्स के बीच में वो दोबारा होगा और उम्मीद करते हैं कि कुछ ना कुछ जो इलाकों से जो हटना है, जो डिमिलिटराइज जोन्स हैं, वहां से हटने की और बातचीत इसके ऊपर जारी रहेगी। मैं समझता हूं कि चीन जैसे जैसे देख रहा है कि दुनिया की तवज्जो जो है वो यूक्रेन पर, इसराइल पे, ईरान, सऊदी अरेबिया के ऊपर, इस जगहों पे हो रही है। वो समझ रहा है कि धीरे धीरे कि यहाँ पर भारत के साथ ये अनबन बनाने से चीन को कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा।
हम्म फ़ायदा नहीं होने वाला। ये चीन की बात तो कर ली, लेकिन मेरे हिसाब से हिंदुस्तान के हर एक लोगों को अंदर से एक जुनून है, या तो अंदर से उनकी एक डिज़ायर है पीओके के बारे में। आपके थॉट्स पीओके के लिए कुछ अलग ही है। लोग चाहते हैं कि पीओके होना चाहिए, क्योंकि रोड पे भी बात कर रहे लोग, बस में बात कर रहे हैं, मेट्रो पे कर रहे हैं, और फ़िल्मों में सनी देओल भी बात कर रहा है।
मेरे मैं
तो ये हाँ।
मैं बताता हूँ, मेरे मेरे विचार कुछ डिफरेंट हैं। मैं हर दफे कहता हूँ कि हमने आर्टिकल 370 को बहुत देर में हटाया।
जी।
इसको हमें 1972 में हटा देना चाहिए था। जब इकहत्तर की लड़ाई खत्म हुई, शिमला अग्रीमेंट हुआ, उस शिमला अग्रीमेंट में आर्टिकल 370 को हटा देना चाहिए था, ताकि कश्मीर का जो एक्चुअल इंटीग्रेशन है वो तब से शुरू होता।
हम्म।
उन्नीस सौ चौरानवे में एक दूसरा चांस मिला हमको, जब पूरी गवर्नमेंट, पूरी पॉलिटिकल पार्टीज, बीजेपी, कांग्रेस, सब मिलकर पार्लियामेंट में उन्होंने 22 फरवरी को उन्नीस सौ चौरानवे में एक प्रस्ताव रखा कि पूरा जो एक रेजोल्यूशन था कि पूरा जम्मू कश्मीर जो महाराजा हरि सिंह के नीचे था, उसकी हर टेरिटरी जो है वो भारत की है। ये इस ये मैसेज था दुनिया को कि ये मत समझो कि पाकिस्तान कुछ कर सकता है हमको, या पाकिस्तान को आप सपोर्ट करके कश्मीर का कोई अंग आप हमसे ले सकते हो। ये मैसेज था क्लियरली। मगर उसके 25 साल बाद, 26 साल बाद ही ये हुआ कि आर्टिकल 370 को निकाला, बड़े सोच विचार के साथ। पाँच साल सरकार रही, उसके बाद निकाला उसको।
हम्म हम्म हम्म।
और क्लियर से ये हो गया कि यहाँ से हम शुरुआत करते हैं। अब हमारा और पाकिस्तान के संबंध ऐसे रहेंगे कि एक एसिमेट्रिक जिसको कहते हैं कि हमारी इकोनॉमी यहाँ, पाकिस्तान की इकोनॉमी यहाँ, पाकिस्तान की काबिलियत यहाँ और हमारी काबिलियत यहाँ ऊंचे पर रहेगी। इसी से पाकिस्तान जो है मात खाएगा बिना एक गोली को फायर किए हुए।
ओके।
मेरा मतलब यह है कहने का कि जो कुछ मैं करना चाहता हूं मैं लड़ाई के जरिए क्यों करूं, मैं चढ़ कर क्यों करूं, मैं एक पैसा क्यों खर्च करूं। मैं चाहता हूं कि अपना मुल्क जो है, हमारा देश जो है वो 3.6 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है आज, तो 5 ट्रिलियन कल बने, 10 ट्रिलियन बने, 20 ट्रिलियन बने। जब ये बढ़ोतरी ऐसी होगी इकोनॉमिक, आप देखना एक तो और भी आत्मविश्वास बढ़ेगा और ऑटोमेटिकली जो इधर उधर टेरिटरीज जो हमसे बिखरी हुई हैं ये वापस आना शुरू हो जाएंगी।
सो पीओके के लिए एक भी गोली खराब नहीं करनी है।
मैं समझता हूं कोई फायदा नहीं है, और एक भी गोली और एक भी जान।
आप अगर समझ, हम अगर समझते हैं, और ये आमतौर पे लोगों का विचार उनका है जो जिनको मिलिट्री सिक्योरिटी स्ट्रेटेजिक की तरफ ओरिएंटेशन नहीं है, वो समझते हैं कि लड़ाई जो है वो कोई खेल है, कि लड़ाई लड़कर थोड़ी सी जान देकर और थोड़ा सा पैसा खर्च करके पीओके आ गया, ऐसे नहीं आएगा।
हम्म।
वो कोशिश करे, वो हर चीज़ के लिए लड़ेगा और आपके ऊपर बहुत तरीके के दावे डालेगा,
और पीओ के आएगा तो भी बहुत सारे पेन के साथ आएगा।
बिल्कुल बहुत पेन के साथ आएगा और आप ही पर बाधा पड़ेगी, आपकी इकोनॉमी पर बाधा पड़ेगी, ठीक है। तो साथ में याद रखिए चीन भी उसके अंदर इन्वॉल्व है। आज तक को तो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर भी बना हुआ है उसके ज़रिए, तो कॉम्प्लिकेटेड भी है, कॉम्प्लेक्स मामला भी है।
यप
तो क्यों आप बैल मुझे मार, मार वाली बात क्यों करनी है? हम स्मार्टली करेंगे, वक्त लगाएंगे थोड़ा और, और मुझे तो उम्मीद है पूरी कि इस तरह से जिस तरह से हमारी लीडरशिप चल रही है इस वक्त, कुछ ना कुछ तजवीज़ के ज़रिए हम इसको वापस ले लें।
फाइन, ओके ओके, यहाँ रोकूंगा। अगेन वक्त हुआ छोटे से ब्रेक का। વાહ દર્શક મિત્રો, અંતિમ તબક્કાની વાતો આ બ્રેક બાદ. વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં અંતિમ તબક્કાની વાતો જનરલ હસનૈનજી સાથે. હસનજી, देश में देश प्रेम की हवा पीरियोडिकल चलती है और पीरियोडिकल हवा चलती है धर्म प्रेम की भी। अभी एक ऐसा दौर चल रहा है जहां देश प्रेम और धर्म प्रेम दोनों एक साथ पैरेलल एक अपनी ऊंचाई पे चल रहे हैं। किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए ये, ये समय समय की बात है, वक्त वक्त पे होता है ये। आ, सिर्फ भारत में नहीं, पूरी दुनिया में ये दौर चल रहा है अगर आप देखें तो, क्योंकि अनबन इन जगहों काफ़ी जगहों पर हुई है। या आप समझ लीजिए कि कोल्ड वॉर के बाद एक दुनिया बिखरी है काफ़ी कुछ हद तक, और इसकी कुछ ट्रेंड्स ऐसी आई हैं। अब आप यूरोप को देख लीजिए, यूरोप के अंदर टेररिस्ट एक्टिविटीज़ ये सब नॉर्थ अफ्रीका से आई हैं, मिडिल ईस्ट से आई हैं। यहाँ अब आप देख लीजिए कोल्ड वॉर की खात्मे के बाद अफगानिस्तान से कितने मर्सनरी हमारे यहाँ आए, पाकिस्तान ने कितनी कोशिशें की। ये सब अगर आप देखें ब्रॉडली तो मैं समझता हूँ ये एक ट्रेंड है जो इनवेरिएबली आता है, गलत फहमियों के साथ होता है। भारत एक बड़ा देश है, डाइवर्स हमारी सोसाइटी है, अलग अलग धर्म है हमारे पास।
हम्म।
अब बेसिक मेरे ख्याल में हमारा सेक्युलर कैरेक्टर जो है और हमारा जो एक्सेप्टेंस एक दूसरे का है, इस पे चोट नहीं पहुंची है किसी तरीके से। उदाहरण आप देख लीजिए, अभी जो उत्तरकाशी में हुआ है। उसमें देखिए आप जो सुरंग में घुसने वाले लोग थे, वो भी किसी एक मज़हब के लोग थे, जिन्होंने कितनी अपना आत्मविश्वास के साथ उन्होंने काम किया और कहा हम भारत के और किसी चीज़ के लिए नहीं।
या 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 यहाँ रोकूँगा। अगेन अगेन एक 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 मुझे ऐसा जवाब चाहिए, क्योंकि मुझे पता है कि आपको लोग जो भी खरा है वो कहने वाले आ, किस तरह से पहचानते हैं आपको। एक्सट्रीमिस्ट जो मुस्लिम्स है, एक सिविलियन की तौर से मुझे जवाब चाहिए।
हम्म।
ओके, अभी आप वो थोड़ा छोड़ दीजिए अपना, या एक सिविलियन के तौर पे मुझे बताइए, एक इंटेलेक्चुअल इंडियन की तरह मुझे बताइए कि जनरल आपको क्या लगता है कि ये एक्सट्रीमिस्ट जो मुस्लिम्स है उनको किस तरह से कंट्रोल, क्या स्ट्रेटेजी हो सकती है, किस तरह से उनको मेन फ्लो में हम ला सकते हैं?
हाँ हाँ। ये एसेंशियल नहीं नहीं, ये बहुत बड़ा सवाल है और ये कुछ नई चीज़ नहीं है, ये पिछले तकरीबन 30-40 साल से ज़्यादा बढ़ा है।
because ये बड़ा बड़ा सवाल है ये।
ख़ासतौर पे जैसे मैंने कहा कोल्ड वॉर ख़त्म होने के बाद इसका ट्रेंड शुरू हुआ, हालांकि ये बढ़ रहा था उस वक्त।
हम्म। हम्म।
ये दो जगह पर ज़्यादा था, वेस्ट एशिया में और साउथ एशिया में। साउथ एशिया में क्योंकि पाकिस्तान और भारत का इतना अनबन था यहाँ पर जियोपॉलिटिकली, और वहाँ क्योंकि इसराइल और पैलेस्टाइन का इतना अनबन था, तो दो जगह पर क्या हुआ कि एक रिस्पॉन्स के तौर पे, एक रिएक्शन के तौर पे हुआ, जिसमें मुसलमान चाहते थे कि वो एकजुट हों, एक साथ होकर, और वो समझते थे कि मज़हब से, धर्म से उनको ताकत आएगी।
हम्म।
ये जो है बढ़ता गया और आज ऐसे स्थिति पर पहुंच गया है जहां पर काफ़ी लोग कट्टरपंथी की तरफ जो है नज़र करके देखते हैं। मैं समझता हूं इसका सोल्यूशन क्या है। आप समझ सकते हैं कि कट्टरपंथी एक रेडिकलाइजेशन है, इसको आपको डी रेडिकलाइजेशन करना पड़ेगा, काउंटर रेडिकलाइजेशन का अभियान चलाना पड़ेगा।
हम्म हम्म।
ये अभी तक भारत में पूरी तरह से चला नहीं है। एक तो हमें समझ होनी चाहिए, जब हम जब हम किसी को टारगेट कर रहे हैं किसी की सोच बदलने के लिए, तो सोच के बारे में पूरा वो मेरे ख्याल में अभी तक भारत के अंदर हमें नहीं मालूम हुआ है।
डेवलप नहीं हुई है। हम्म।
रिसर्च, इसके ऊपर रिसर्च ज़्यादा नहीं हुई है। इट, दूसरा, इसमें क्लर्जी का बहुत बड़ा रोल है, जिसमें मैं समझता हूं कि बहुत लर्नड हमारे पंडित हैं, बहुत लर्नड हमारे मौलवी हैं, जिनको बैठ के जो नेशनलिस्ट, जिनके नेशनलिस्ट कंटेंट है, दिमाग बिल्कुल नेशनलिस्ट है, इनको बैठ कर खुद सोच विचार करना चाहिए।
ओके।
मैं गया जॉर्डन, जॉर्डन के किंग अब्दुल्ला, उन्होंने एक चीज़ रखी है, उसको कहते हैं अम्मान मैसेज। हर साल वो 200 अलग अलग किस्म के मुस्लिम क्लर्जी को बुलाते हैं, सूफी, शिया, सुन्नी, अलग अलग, और उनको एक कॉन्फ्रेंस कराते हैं और उसके बाद एक मैसेज भेजते हैं दुनिया को कि देखिए इस्लाम जो है उसको, उसके अंदर कट्टरपंथी जो है उसने जकड़ दिया है इस्लाम को, हमें निकालना है अपने आप को उस जिस जिस जकड़ में हम फंसे हुए हैं कट्टरपंथी के, इससे निकलना है, उसके ज़रिए ढूँढने हैं, उसकी बातचीत करनी है।
हम्म। ओके।
यही तरीका हो सकता है। ये वायलेंस के साथ नहीं होगा, ये मुस्लिम कंट्री कर रहा है।
और ये भी मुस्लिम मुस्लिम कंट्री कर रहा है। या हम्म।
और ऐसे और भी देश हैं, ऐसे और भी देश हैं। अगर आप गल्फ के रीजन को देख लीजिए तो ज़्यादातर ज़्यादातर गल्फ के रीजन जो है वो ट्रेड, कॉमर्स और पैसे के उसमें लगे हैं, ठीक है।
बहुत सारी मूवमेंट शुरू हो गई है। ट्रू
ये कट्टरपंथी is only more for display. अगर कुछ जगहों पर है तो वहाँ ज़्यादा डिस्प्ले है।
हम्म।
भारत में ऐसा नहीं है। भारत में कुछ जगहें ऐसी हैं जहाँ कट्टरपंथी काफ़ी हद तक है, जमी हुई है, इसको निकालना पड़ेगा। मैं समझता हूँ कि एक बड़ा अच्छा मॉडल है जो कहते हैं सिंगापुर मॉडल। सिंगापुर ने देखा कि जब दो हज़ार नाइन इलेवन हुआ था तो शायद अगला नाइन इलेवन कहीं सिंगापुर पे ना हो जाए। वहाँ पर भी चालीस हज़ार मलेशिया से मुसलमान अंदर आते हैं, जाते हैं रोज़, और उनकी भी मुस्लिम पॉपुलेशन है, अब एक्टिविटी होती है सिंगापुर में।
हम्म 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 हम्म। या पोर्ट एक्टिविटी वहाँ पे मैक्सिमम या
तो उन्होंने एक अभियान चलाया to not target but identify कौन सी जगहें ऐसी हैं जहां कट्टरपंथी बन सकती है। उन्होंने समझा जेल, जेल के अंदर बहुत होता है जहां पर लोगों को कुछ करने को नहीं है, बैठे हैं फिसूल की बातें कर रहे हैं।
इंटरेस्टिंग
लेबर कैंप्स, जहां शाम को कड़ी मेहनत करने के बाद लेबर वालों को कुछ करने को नहीं है, कोई भी पहुंच जाए वहां पर उनकी दिमाग में कोई भी जहर भर सकता है। यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, इस तरह की चीज़ें। तो उन्होंने एक सिस्टम बनाया कि किसी भी मुसलमान को अगर कोई शक हो कि कुरान में क्या लिखा है, क्योंकि आज याद रखिए कि कुरान के अंदर बहुत इंटरप्रिटेशन है कि इधर भी जाएगा उधर भी जा सकता है, उधर उधर भी, हर किस्म के इंटरप्रिटेशन है।
जो wrong
तो उन्होंने पिछहत्तर ऐसे इमाम रखे हैं जो बिल्कुल मॉडरेट तरीके से इसको identify करते हैं, interpret करते हैं।
wow okay this interesting
और आप यंग लोग जो हैं, किसी को शक है तो वो एक्सेस करता है इंटरनेट के ऊपर और वो इमाम जो है उसको सही जवाब देता है।
ओके
इससे क्या है कि इंटरनेट के जरिए, एजुकेशन के जरिए कॉन्सेप्ट चेंज हो रहा है।
misconception जो भी है पूरा या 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 okay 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 fine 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 super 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 okay अंतिम सवाल।
This is a very good kind of a method we can do.
ये शो जाना जाता है अनटोल्ड स्टोरी के लिए। और इस अनटोल्ड स्टोरी में दो चार ऑप्शंस में मैं uh, इस शो के गेस्ट को देता हूँ। जनरल कोई ऐसी बात जो आज तक बहुत कम लोगों को बताई या तो कभी किसी को नहीं बताई गिल्ट के बारे में। कोई ऐसी चीज़ें जहाँ पे गिल्ट अभी भी होता है यार कि ये ये नहीं करना था या तो नहीं होना था मुझसे।
किसके बारे में?
दिल खोल के लोगों ने इस शो में बात बताई है।
नहीं, ऐसी मैं एक खुले दिल का आदमी हूँ एक तो, और मैं समझता हूँ मेरे देश ने, मुल्क ने बहुत ज़्यादा दिया है, बहुत ज़्यादा दिया है मुझको, और टाइम टाइम पर देता जा रहा है।
हम्म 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 हम्म।
यहाँ तक कि अगर हम मेरे नाम के सामने देखें तो छः डेकोरेशन है, ठीक है। मेरे ख्याल में भारत में कोई ऐसा है ही नहीं, या शायद हो भी तो एक ही आदमी होगा जिसके नाम पर छः डेकोरेशन होंगे इस तरह से। तो मुझे जिस प्लेटफॉर्म पर देश ने रखा है, मैं समझता हूं कि मैंने, मुझे अभी तक अपॉर्चुनिटी नहीं मिली है वापस पे करने की देश को। मैं हर चीज़ करना चाहता हूं जिससे कि देश का लाभ हो किसी तरीके से। इसीलिए मैंने अपनाया हुआ है ये तरीका कि पूरे देश में घूमता रहता हूं मैं, जब भी जहां भी वक्त मिलता है लोगों से बात करने का, मीडिया के साथ बात करने का, आप जैसे पढ़े लिखे लोगों के साथ बैठकर और गुफ्तगू करने के मैसेज पास करने का। तो मैं समझता हूं कि ये एक, एक चीज़ होनी चाहिए सोसाइटी के अंदर कि डिविसिवनेस जो है, ये जो बंटवारा है सोसाइटी के अंदर, इसको ख़त्म करने का तरीका हमको ढूंढना चाहिए। इसी से पहले हमने इसकी बात की है।
या
मैं समझता हूँ मुझ में वो काबिलियत है, मुझे वो रिकग्निशन है और दिल में विचार वो है कि देखिए धर्म जो है ना, इस पे बंटवारा नहीं हो सकता लोगों के बीच। देश जो है, हमारा देश जो है, ऐसा देश है जिसमें हमें इसकी बेहद स्कोप है बढ़ने की ऊपर। इस देश को हम कहाँ से कहाँ नहीं पहुँचा सकते हैं। सिर्फ ये चीज़ जो अनबन है मज़हबों के बीच में, धर्मों के बीच में, ये एक टेम्पररी फेज है, इसको निकालना है हमने, काट के हटाना है। ये मेरे दिल की एक बात है जो मैं करना चाहता हूँ बहुत ज़्यादा, और मैं देखना चाहता हूँ कि कैसे करूँ और लोगों के साथ मिलूँ, उनको साथ में जुटाऊँ इस, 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 इस कार्य में, मगर बड़ा मुश्किल कार्य है ये।
जी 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 जी।
और मेरे, मैं नहीं समझता हूँ कि अभी उतनी ज़िंदगी रह गई है कि जिसके अंदर आदमी सक्सेसफुली इसको कर सके।
नहीं नहीं, पक्का होगा, अगर ठान लिया है तो ये बंदा कुछ भी कर सकता है। Thank you very much general Hasnain ji, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए।
Thank you very much, thank you very much, thank you very much,
દર્શક મિત્રો, આથી ખાસ વાત જનરલ હસનૈન સાથેની. એક એવું વ્યક્તિત્વ જે મેં પહેલાં જ કીધું તે પ્રમાણે કે દરેક વિષયો પર પોતાના સ્પષ્ટ વિચાર મૂકનારી આ વ્યક્તિત્વ છે અને જે એમને રંજ છે હજી પણ કે આ આ વસ્તુ થવી જોઈએ, અને એમણે પોતાની પહેલ પણ બતાવી છે કે મારી પાસે જેટલો પણ સમય છે આવનારા દિવસોમાં તે હું આના માટે, આ દેશ માટે, આ દેશની તરક્કી કરવા માટે હું સંપૂર્ણપણે મારો બધો સમય આપવા તૈયાર છું. ફરી મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં એક નવા અતિથિ સાથે. ત્યાં સુધી રજા આપશો. નમસ્કાર. Thank you very much. Thanks again sir.
thank you, thank you once again.